Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Pisces यानी मीन राशि के लिए जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉयज सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल हैं, मैरिड कपल्स हैं, या आप अगर एक सिंगल पर्सन भी हैं तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए कार्ड आया है एज ऑफ कॉइन्स का। आप में से कुछ लोग टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न के साथ रिलेशनशिप में हैं और कुछ लोगों के लिए इस तरह की फ्रेंडशिप आ सकती है इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। एक नई शुरुआत आपके लिए होने वाली है इस मंथ में। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है सेवन ऑफ कॉइन्स का। तो यहाँ आप काम पे काफ़ी फोकस दिख रहे हैं, एक नया कुछ जॉब वगैरह लग सकता है आपका, ऐसा दिख रहा है। और काफ़ी पैसा कमाने वाले हैं इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है Pisces आप सब। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है क्वीन ऑफ कॉइन्स का। तो क्वीन ऑफ कॉइन्स आपसे जुड़ सकती हैं, इनका मैरिज प्रपोजल आ सकता है, कुछ लोगों के लिए एक फ्रेंडशिप भी आ सकती है और कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्शन में हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न ये हो सकते हैं, ऐसा लग रहा है। वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के इंसान हो सकते हैं। और यहाँ ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन जो है वो काफ़ी डेलिकेट हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल हैं, इंटेलिजेंट हैं और इनका एक अच्छा फाइनेंशियल स्टेटस हो सकता है जिनसे आप जुड़े इस मंथ में। वहीं ये अपनी अबंडेंस को आपसे शेयर भी करेंगे। आप जिनके साथ रिलेशनशिप में हैं वो आपको कैरियर में हेल्प करेंगे किसी तरह से इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टू ऑफ वॉन्ड्स, पर ये रिवर्स में है तो ऐसा लग रहा है थर्ड पार्टी आपके जीवन से जाने वाली है। थर्ड पार्टी अगर कोई थर्ड पर्सन था या फैमिली थी उनकी थर्ड पार्टी, तो वो चीज़ जो है आपके लिए सॉर्ट आउट होने वाली है इस मंथ में। आपके पार्टनर जो हैं वो आपको चुनने वाले हैं इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। वो आपकी वैल्यू समझेंगे और आपका साथ देंगे, ऐसा दिख रहा है। वहीं कुछ लोगों के पार्टनर एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी हैं, यानी मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि भी हो सकती है आप लोगों के पार्टनर की। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है आपके लिए टू ऑफ कप्स का। बहुत ही सुंदर कार्ड आया है आपके लिए। तो कुछ लोग अपने सोलमेट से मिलेंगे, कुछ लोगों के लिए ट्विन फ्लेम जर्नी हो सकती है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि कपल्स के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग अगर कुछ थी तो वो खत्म होगी। बहुत ही लविंग, केयरिंग और अंडरस्टैंडिंग वाला रिलेशनशिप आपके लिए रहने वाला है। और जो लोग सिंगल हैं उनके लिए ऐसा लग रहा है कि आप अपने ट्विन फ्लेम से मिल सकते हैं इस मंथ में। बहुत ही खूबसूरत हो सकते हैं ये, बहुत लविंग पर्सन हो सकते हैं और काफ़ी अच्छी मूवमेंट्स इस मंथ में आपके लिए आने वाले हैं। काफ़ी लवी डवी मूवमेंट्स आप शेयर करने वाले हैं अपने पार्टनर के साथ। तरह का भी आपके लिए लग रहा है। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है सिक्स ऑफ कॉइन्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि जिनके साथ आपका कनेक्शन बनेगा वो पर्सन काफ़ी गिवर है, बहुत लोगों की हेल्प करते हैं, इस तरह के काइंड और काफ़ी गिविंग नेचर के ये पर्सन हो सकते हैं। और आपके पार्टनर जो हैं वो भी इसी एनर्जी में रहने वाले हैं, काफ़ी गिव एंड टेक को वो समझने वाले हैं, काफ़ी सोशली काफ़ी अच्छे वर्क करने वाले हैं और इसी वजह से उनके साथ ब्लेसिंग्स भी जुड़ेगी। कुछ लोगों के पार्टनर एन जी ओ में काम करने वाले भी हो सकते हैं, ऐसा दिख रहा है, या इस तरह के पर्सन से आप मिल सकते हैं इस मंथ में। वहीं आपके लिए एनर्जी ऑरेकल डेक से अगर हम देखें तो यहाँ कार्ड आया है आपके लिए एंजल ऑफ बैलेंस का। एंजल ऑफ बैलेंस आपके लिए इस मंथ में बैलेंस क्रिएट करेंगे। रिलेशनशिप में अगर कुछ अप डाउन थे तो वो आपके लिए ख़त्म होंगे। जैसा कुछ लोगों के साथ रिलेशनशिप में बहुत अप डाउन चल रहे हैं। स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड बता रहा है कि आपकी आपके पार्टनर से फाइट हुई है, कुछ लोगों का अभी ब्रेकअप हुआ है, जैसा नेक्स्ट कार्ड भी ऐसा ही आया है ब्रोकन हार्ट का। तो कुछ लोगों का दिल ही टूट गया है, किसी ने आपको चीट किया है, धोखा दिया है, या कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से अभी आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन पे चल रहे हैं और बहुत ज़्यादा दूरियां आ गई है कुछ कपल्स के बीच में। पर यहाँ आपको टेम्पल पाथ फॉलो करने के लिए कहा है, चाहे आप जिस भी रिलीजन से हैं, पर आपको धर्म और आध्यात्म का सहारा लेना होगा इस मंथ में, ताकि आप हीलिंग हैप्पीनेस पा सके अपने लिए। वही नेक्स्ट कार्ड आया है आपके लिए एक्शन। तो इस मंथ में आपके पार्टनर आपके लिए एक्शन ज़रूर लेंगे और ये एक पॉजिटिव एक्शन होगा। और ऐसा भी हो सकता है कोई इंसान है जिसका आप पे क्रश है, अभी तक वो अपने इमोशंस को होल्ड करे हुए थे, पर अब वो इस मंथ में आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने वाले हैं और काफ़ी पैशनेट है आपकी और काफ़ी आकर्षित है कोई पर्सन, ऐसा दिख रहा है, ऐसी एनर्जी है। वही नेक्स्ट कार्ड आया है पेशेंस का, पर ये रिवर्स में आया है। तो आप हो सकता है अभी धीरज खो रहे हैं, कुछ ऐसी परिस्थिति है जिसकी वजह से आप पेशेंस नहीं रख पा रहे, तो आप कोशिश करिए थोड़ा सा पेशेंस रखें आप। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है वॉकिंग अवे का। तो कुछ लोगों ने ब्रेकअप देखा है, कुछ लोगों ने वॉक अवे कर दिया है किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप से या सिचुएशन से या कुछ लोगों से, ऐसा भी दिख रहा है। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है हैप्पी फैमिली। तो ऐसा वॉक अवे आपको एक हैप्पी फैमिली की तरफ ले जा रहा है, यानी आप अपने लाइफ पार्टनर से मिल सकते हैं इस मंथ में। कुछ लोगों की वेडिंग फिक्स हो सकती है, या आपके पार्टनर जो हैं, जिन लोगों का रिलेशनशिप बहुत अच्छा चल रहा है, उनके लिए ऐसा लग रहा है कि आपके लिए शादी मैनिफेस्ट होती हुई दिख रही है। कुछ लोग अपने लाइफ पार्टनर से मिल सकते हैं और कुछ लोगों की वेडिंग फिक्स हो सकती है। और वहीं आपकी फैमिली में भी काफ़ी हैप्पी मोमेंट्स आने वाले हैं। आप बहुत अच्छा टाइमिंग देखेंगे इस मंथ में, अपने परिवार के साथ बहुत अच्छा समय बिताने वाले हैं, ऐसा दिख रहा है। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है आपके लिए second chakra archangel Uriel. Second chakra आपका बैलेंस में आएगा और इसी वजह से दूरियां खत्म होगी आपके पार्टनर और आपके बीच में। अगर दूरियां आ गई थी तो वो खत्म होने वाली है इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। वही नेक्स्ट कार्ड आया है थिंकिंग वुमन का। तो थिंकिंग वुमन आपसे जुड़ सकती है इस मंथ में, जिनके साथ आपने कॉलेजिंग स्कूलिंग की हो, या ये टीचर लेक्चरर हो सकती हैं, बहुत खूबसूरत होने के साथ साथ बहुत इंटेलिजेंट ही हो सकती है, जिनसे आप इस मंथ में मिलें या एक कनेक्शन बने, या रीस्टार्टिंग हो सकती है इनके साथ। पहले से आप इन्हें जानते हैं, इस तरह का दिख रहा है और ये काफ़ी समझदार हैं। वहीं आपके लिए यूनिकॉर्न्स की तरफ से गाइडेंस कार्ड आया है डिवाइन साइट का कार्ड है, see the divine in everyone. कुछ लोग अभी सिचुएशंस में फंस गए हैं, तो यहाँ आप देख रहे हैं यूनिकॉर्न है, तो गॉड आपकी हेल्प हर सिचुएशन में करेंगे। प्रेयर करें आप, आपके लिए ये हेल्प ज़रूर मिलेगी आपको। होप का कार्ड है, look with the new eye and create the change that awaits you. यहाँ बटरफ्लाइज हैं, तो यहाँ आपने काफ़ी चेंजेस देखे हैं, ट्रांसफॉर्मेशन देखा है, तो अब आपके लिए जीवन एक नई शुरुआत लेकर आ रहा है। तो आप होपफुल रहें, होपलेस ना रहें, उम्मीद बरकरार रखें आप। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है queen of the unicorns, you are blessed with love, compassion and wisdom. जी आपके लिए ब्लेसिंग आ रही है लव की, और साथ साथ में आप एक विजडम भी पाने वाले हैं इस मंथ में। आप बहुत अच्छा टाइमिंग देखेंगे, जुलाई के एंड तक आपके लिए सिचुएशंस काफ़ी पॉजिटिवली चेंज होगी आपके लिए। वहीं जो पर्सन आ सकते हैं उनके इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज होगा। ज़ोडिएक साइन इनिशियल्स अगर हम देखें, पी नाम से हो सकता है कुछ लोगों के पार्टनर का नाम, वाई नाम से हो सकता है, एल नाम से हो सकता है उनके इनिशियल्स में, एस इनके इनिशियल्स में हो सकता है जिनसे आपका कनेक्शन जुड़े या आप ऑलरेडी हैं, के नाम से भी हो सकते हैं आपके पार्टनर के नाम के इनिशियल्स में, आर नाम से भी हो सकता है। आपके पार्टनर की राशि अगर हम देखें तो टॉरस हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर, वृषभ राशि के हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं कर्क राशि के, लियो हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर सिंह राशि के, वर्गो हो सकते हैं कन्या राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है ये भी हम देख रहे हैं। ट्रू लवर, आपके पार्टनर आपको ट्रू लवर की तरह मानते हैं, या कोई पर्सन हो सकता है जिसको ऐसा दिखता है कि आप एक सच्चे प्रेमी की खूबियां हैं आप में। You are the source of my joy and centre of my world, ऐसा आपके लिए मैसेज है। I love the way you always encourage me to do best. आप उनको जीवन में बेस्ट करने के लिए इनकरेज करते हैं, प्रेरणा देते हैं। एम I deserve you, वो खुद से ही पूछ रहे हैं कि क्या वो आपको डिजर्व भी करते हैं। I will never love someone the way I love you. उन्होंने ऐसा किसी को नहीं चाहा जैसा वो आपको चाहते हैं। तो आप लोगों के लिए ही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy and blessed month Pisces.